हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज की इस वीडियो में आपके साथ मैं शियर करने जाना हूँ एक बहुती इनोवेटिव परड़क्त जो की आता है सिग्नोरा वेर जैसे जाने माने और रेप्यूटिड ब्रेंड से सिग्नोरा वेर जाना जाता है किचन वेर में बहुती फेमस नाम है जब भी किचन स्टोलिज की बात आती है तो सिग्नोरा वेर का नाम सबसे उपर आता है तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी अपने सारे वीवर से रिक्वेस्ट है अगर आप भी किचन की अंबॉक्सिंग और रिवीव वीडियो देखना पसंद करते हैं तो जल्दी से आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल एकन के बटन को प्रेस जरूर कीजिगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकिशन आपको सबसे पहले मिलें तो जल्दी से करते हैं अंबॉक्सिंग और देख लेते हैं कि कैसा है ये प्रॉडट्ट देखन में से आपको किसतना से बना हुए यहां पर आपको एक स्पेस मिलती है यह reconstruction então तो यहां से कोई भी चीज जो आप इसमें स्टोर करेंगे, चावल, आटा, चीनी, डाले, पल्सिस, जो भी हो, वो सारी की सारी इस बटन से पुश होके आपके कंटेनर में आ जाएंगे, तो आपको भी यहां पर डेमो दिखाता हूँ, यहां पर मैं यह ले रहा हूँ, चाव बिसमें ते जो 3-4 कीलो चावल होगे, आला कि इसकी कपैसिटी है, वो 10 कीज तक है, इसमें अब 10 कीलो दख कोई भी सबान स्टोर कर सकते हैं, सिंप्ली आपको यह जो ढगतन है, इसकी ओपर यह लगाना है, आप देखें कितना स्पेश एफिशन्ट है, कितनी कम स्पेश मे आपने यहाँ पे 10 kg चावल इसमें स्टोर कर लिए हैं अब इसमें चावल को निकालना बड़ा ही असान है हैंड फ्री ऑपरेशन है बिल्कुल भी मुश्किल नहीं आती है आपको करना सिर्फ यह है कि इसको आप हलकास आपको पुश करना है बाहर की ओर यह दखिए यहाँ पे मैंने इसको टुश किया है इसको अंदर करता हूँ और आपको दिखाता हूँ ही देखिए खास बात यह है कि इसमें जितनी बार भी इसको आप पुश करेंगे उतनी बार 140 ग्राम की मेजरमेंट में आपको समान मिलेगा अगर आप इसको एक बार बुश्च करते हैं तो यानि कि 140 ग्राम इसमें राइस आजाएंगे 140 ग्राम चीनी 140 ग्राम आता जो कुछ भी होगा 140 ग्राम की माक्ता में आपको इस कप में मिल जाता है जिससे मेजर्मेंट करनी बड़ी आसान होती है इसको बाफ़ित में इसके बीट में रख रहे हो दूसरा अड्वांटेज है कि अगर इसमें आप कोई भी चीज़ स्चोर करते हैं माझने इसमें चावल सर की हैं तो जो चावल पहले बचे होंगे वो पहले निगलेंगे जो नंये वाले होंगे वो ऊपर रहेंगे तो ऐसा आ इस तरह के product को carry करना बड़ा आसान है, यह दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है, और सबसे बड़ी बात है, इसमें store किया हुआ food बहुत हद तक fresh रहता है, क्योंकि 100% virgin plastic से इसको बनाया गया है, food safe है, और सबसे बड़ी बात looks में कोई compromise ने किया है, multi utility है, इसमें आप मन kitchen cabinet space में भी आराम से adjust हो जाते हैं, आपको कोई भी problem नहीं है, तो चलिए फ्रेंट जल्दी से summarize कर देते हैं, आपको इस product के फाइदे, सबसे पहले आपको sleek and compact design मिलता है, साथी साथ आपको transparent container मिलता है, जिससे चीजों को assess करना, उनके level को, उनकी quantity को check करना बड़ा ही आसान हो चावल को disperse कर पाएंगे, इसकी first in first out technology ensure करती है कि आप पहले जो जो पहले डाला गया है, राइस पहले आपको निया राइस है बाद में आप इससे निकाल भाएंगे, तो यह सबसे बड़ा फाइदा मुझे इस dispenser में नजर आता है, इसकी one slide technology ensure करती है कि आपको एक बार मे आपको एक कप चावल का मेले, जिसकी quantity रहती है 140 gram, तो यह भी आपको एक बहुत ही अच्छा फाइदा मिल जाता है इस तना के राइस dispenser में, तो मेरे साब से अगर आपकी modern kitchen requirement को पूरा करने के लिए यह product बहुत ही फाइदे मन है, multi-purpose container set है, multi-users है और बहुत ही innovative product आपको मि करना चाहते हैं, कोई भी ऐसी आइटम को सोर करना चाहते हैं, जिसकी quantity जादा है, तो definitely आप इस इनोरा विर के rice dispenser को purchase कर सकते हैं, दोस्तो इस तना की unboxing और review वीडियो में अपने चैनल पर हमेशा लेकर आता ही रहता हूं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल एकिन के बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा, तब तक के लिए रोस्तो गुडबाए